है। देखिए samajik vigyan का जो पेपर मिलेगा इसे हल करने के लिए जो आपको समय मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और ये आपका पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा, ठीक है। देखिए इसके कुछ सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। प्रत्येक पेपर में आप सभी को सामान्य निर्देश जो दिए रहते हैं वो सभी आपको बताए हैं, ठीक है। तो देखिए इसके सामान्य निर्देश के बारे में आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अगले निर्देश को देखते हैं। देखिए इसके कुछ सामान्य निर्देश ये सभी निर्देश को आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे सभी निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। देखिए अब यहाँ से प्रश्न स्टार्ट होता है, इस प्रश्न को हल करके आपको बताते हैं कि आपके प्री board जो पेपर होने वाला है उसमें किस प्रकार का प्रश्न आने वाला है, ठीक है। तो आपको पहले बहुविकल्पी प्रश्न देगा, टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक एक एक नंबर का रहेगा, ठीक है। इसके बगल में देख लीजिए एक एक नंबर लिखा है ना, तो प्रत्येक बहुविकल्पी प्रश्न हल करने के लिए एक एक नंबर मिलेगा। देखिए आपका पहला नंबर का सवाल क्या है कि फ्रांस की क्रांति कब प्रारंभ हुई थी, ठीक है। देखिए फ्रांस की क्रांति सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है कि फ्रांस की क्रांति कब प्रारंभ हुई थी। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप याद रखिएगा कि फ्रांस की क्रांति कब हुआ था, तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न दूसरा नंबर का देखिए, नेपोलियन का संबंध था या नेपोलियन का संबंध किस देश से था? ऑप्शन है फ्रांस से, जर्मनी से, इटली से या उपयुक्त में से किसी में से नहीं, ठीक है। देखिए जो नेपोलियन जो था आपका फ्रांस देश से था, तो नेपोलियन का संबंध किससे था, तो फ्रांस से। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है आपका कि जालियांवाला बाग की घटना कब हुई थी। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, इस प्रश्न को जरूर तैयार कीजिएगा आप कि जालियांवाला बाग की घटना कब हुई थी। ये आपका मानचित्र से संबंधित सवाल रहता है और बहुविकल्पी के रूप में भी देता है। ऑप्शन है आठ अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस या पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक है। तो जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। इसके साथ में याद रखिएगा कि जो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था कहाँ पे हुआ था, तो अमृतसर पंजाब में हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था, पंजाब, अमृतसर के पंजाब में हुआ था, ठीक है। तो इसको भी साथ में याद रखिएगा। अगला चौथा नंबर का सवाल देखिए कि वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है, ठीक है। तो ऑप्शन दिया है बंकिम चंद्र चटर्जी थे, रविन्द्रनाथ टैगोर, शरत चंद्र चटर्जी या अवनींद्र नाथ टैगोर, ठीक है। देखिए यहाँ पे वंदे मातरम गीत के लेखक कौन थे, तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी थे। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए इस प्रश्न को आप कैसे याद रख सकते हैं, देखिए यहाँ पे व दिया है ना, यहाँ पे क्या दिया, व से आप याद रख सकते हैं ब, ठीक है। व से आप याद रखिएगा ब, और कभी आप इस प्रश्न को नहीं भूलेंगे। तो व से आप ब याद रखिएगा, बंकिम चंद्र चटर्जी आप सही तुरंत लगा दीजिएगा, ठीक है।
देखिए पांचवा नंबर का सवाल आपका क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, 1940, 1942, 1945 या 1944। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसे आईएमएफ के नाम से भी जाना जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुआ था आपका 1945 में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। छठवां नंबर का देखिए कि भारत में कितने संघ राज्य क्षेत्र हैं, यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों की टोटल संख्या आपको बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन देखिए छः दिया है, सात, आठ, नौ है। तो यहाँ पे देखिए आपको बताते हैं कि केंद्र शासित प्रदेशों की जो संख्या वर्तमान समय में है टोटल कितने हैं, आठ है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा राज्य की संख्या वर्तमान समय में कितना है, तो याद रखिएगा अट्ठाईस। कितने हैं, तो राज्यों की संख्या टोटल अट्ठाईस है और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या टोटल कितने हैं, आठ है। ठीक है, यहाँ पे सातवां नंबर का सवाल देखिए आप कि संघीय शासन प्रणाली में शक्तियों को विभाजन होता है। ठीक है, तो केंद्र एवं राज्यों के मध्य में होता है, एक राज्य एक अन्य राज्य के मध्य में होता है, विधायी एवं कार्यपालिका के मध्य होता है, या विधायिका एवं न्यायपालिका के मध्य होता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए संघीय शासन प्रणाली का है ना, तो संघीय शासन प्रणाली जो होता है इसका शक्तियों का जो बंटवारा होता है ये केंद्र, ठीक है, और राज्य, तो केंद्र और राज्य के बीच में संघीय शासन प्रणाली की क्या होता है, शक्तियों का बंटवारा होता है। तो इस प्रश्न का देखिए सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला आठवां नंबर का देखिए सवाल क्या है आपका, वियना की संधि कब हुई थी? ठीक है, 1814 में हुआ था, 1815 में, 1816 या 1817 में। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे पूछा वियना संधि, यानी वियना संधि कब हुई थी, ये आपका वियना संधि जो हुआ था 1815 ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए नौवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि भारत में पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, यहाँ पे याद रखना है कि पंचायती राज जो होता है उसकी स्थापना कब हुई थी। ऑप्शन है 1980 में, 1990, 1992 या 2004 में। ठीक है, तो भारतीय पंचायती राज की स्थापना जो हुआ था फ्रेंड्स उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए दसवां नंबर का कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख चुनौती है, यानी लोकतंत्र से संबंधित कौन सी चुनौती है। ऑप्शन है क्षेत्रीय असंतुलन, सामाजिक तनाव व हिंसा, दल बदल या उपयुक्त में से सभी। तो देखिए भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख जो चुनौतियां हैं वो आपके क्षेत्रीय असंतुलन भी है, सामाजिक तनाव व हिंसा भी है, दल बदल है। इन इस प्रश्न का होगा आपका सही, तीनों ऑप्शन सही है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए आपका क्या है, ग्यारह नंबर का कि लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है, ठीक है। लौह अयस्क को बताना है किस प्रकार के संसाधन है, नवीकरणीय योग्य है, प्रवाह है, जैव है या अनवीकरणीय योग्य है, ठीक है। देखिए लौह अयस्क जो एक प्रकार का संसाधन जो है वो अनवीकरणीय योग्य संसाधन है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए बारहवां नंबर का सवाल ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है? तो ऑप्शन है जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या झारखंड में। तो काली मृदा जो पाया जाता है कहाँ पाया जाता है? तो महाराष्ट्र में मुख्य रूप से पाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी एक फलीदार फसल है? फलीदार फसल आपको बताना है। तो ऑप्शन है दालें होगा, मोटे अनाज, ज्वार या चावल। यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूछा है कि फलीदार फसल कौन सा है, ठीक है। तो फलीदार फसल के अंतर्गत आपका आता है दालें। दालें क्या है? एक प्रकार का फलीदार फसल है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चौदह नंबर का देखिए, मोनाजाइट रेत निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? यानी मोनाजाइट जो रेत है उसमें कौन सा खनिज पाया जाता है? खनिज तेल, यूरेनियम, थोरियम या कोयला, ठीक है। देखिए जो मोनाजाइट होता है उसमें आपका थोरियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? थोरियम। तो देखिए थोरियम यहाँ पे लिखा है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। अगला देखिए पंद्रहवां नंबर का सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापार से संबंधित है? दो या दो से अधिक देशों के व्यापार से संबंधित है। तो आंतरिक व्यापार, बाहरी व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार या स्थानीय व्यापार। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जब दो देशों के बीच में यदि व्यापार होता है तो उसे क्या बोलते हैं? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे आप याद रखिएगा, यदि राज्यों के बीच में कहेगा, राज्यों के बीच में यदि व्यापार होता है तो उसे आंतरिक व्यापार के नाम से जाना जाता है। राज्यों के बीच में होगा तो अंतर आंतरिक व्यापार, और दो देशों के बीच में होगा तो उसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं, ठीक है। अगला देखिए सोलहवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है, ठीक है। तो प्रति व्यक्ति आय पर, औसत साक्षरता दर पर, लोगों की स्वास्थ्य स्थिति या उपयुक्त में से सभी, ठीक है। देखिए किसी देश का जो विकास वो निर्भर करता है प्रति व्यक्ति आय कितना है, उसकी साक्षरता दर क्या कितना है, लोगों की स्वास्थ्य स्थिति कितनी है, तो इसके आधार पर उसके विकास निर्भर करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या आपका कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर थी? तो मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर थी? तो देखिए यहाँ श्रीलंका, श्रीलंका देश का जो था मानव विकास के लिहाज से देश की स्थिति भारत से बेहतर थी, श्रीलंका हो जाएगा। यहाँ पे सही जवाब बी वाला होगा।
अठारहवां नंबर का देखिए क्या है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के विभाजन का आधार है, यानी किसके आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का विभाजन किया गया है? रोजगार की शर्तें, आर्थिक गतिविधियों की प्रकृति, उद्यमों का स्वामित्व, उद्यमों उद्यमों में नियोजित श्रमिकों की संख्या। ठीक है, तो देखिए सार्वजनिक हुआ और निजी क्षेत्र हुआ, उसमें विभाजन का जो आधार माना गया है वो माना गया है उद्यमों का स्वामित्व को। किसको माना गया है? उद्यमों की स्वामित्व को। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला उन्नीस नंबर का सवाल देखिए, स्वयं सहायता समूहों से बचत और ऋण संबंधित अधिकतर निर्णय लिए जाते हैं, किसके आधार पर लिए जाते हैं? तो बैंक के द्वारा, सदस्यों द्वारा, गैर सरकारी संस्था द्वारा या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो स्वयं सहायक समूह में बचत और ऋण संबंधित जो अधिकार अधिकतर निर्णय लिया जाता है वो लिया जाता है कि सदस्य सदस्यों द्वारा। किसके द्वारा लिया जाता है? सदस्यों द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन किस क्षेत्र की गतिविधि है? ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय, तृतीय या सूचना प्रौद्योगिकी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया, यहाँ पे ध्यान दीजिए प्राकृतिक प्रक्रिया से संबंधित का है ना, तो किस क्षेत्र से संबंधित है? ये प्राकृतिक जो प्रक्रिया जैसे कृषि उर्षि कार्य हो गया, ये किसमें आता है? प्रा, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे सेवा क्षेत्र पूछता है तो सेवा को किसमें रखा गया है? तृतीय क्षेत्र में। द्वितीय में क्या रखा रखा गया है? तो उद्योग को रखा गया। द्वितीय में, द्वितीय क्षेत्र जो उसमें उद्योग को, और सेवा को किस तृतीय क्षेत्र को, कृषि को किस में रखा गया है? तो कृषि को प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, तो ये आपके बीस बहुविकल्पी प्रश्न हुए। चलिए वर्णनात्मक प्रश्नों को देखते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। अब यहाँ फ्रेंड्स देखिए आपको खंड ब में कौन से दीर्घ उत्तरी लघु उत्तरी प्रश्न पूछे जाते हैं आपको बताएंगे, और साथ में आपको मानचित्र से जो संबंधित सामाजिक विज्ञान में आते हैं मानचित्र से संबंधित उसका आंसर क्या होगा सभी आपको बताएंगे। पहले आप प्रश्न को देख लीजिए कि आप किस प्रकार के प्रश्न को तैयार करके बोर्ड की एग्जाम हो चाहे प्री बोर्ड का एग्जाम हो उसमें आप जाएंगे। ठीक है, तो इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए वर्णनात्मक जो प्रश्न होते हैं टोटल कितने नंबर के होते हैं? चार चार नंबर के होते हैं। तो देखिए वर्णनात्मक जो फर्स्ट होगा कितने शब्दों में आंसर आपको लिखना रहेगा? अस्सी शब्दों में। ठीक है, तो आपको देखिए इक्कीस नंबर का सवाल है, देखिए इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद जो मानचित्र से संबंधित उसका आंसर आपको साथ में बताएंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑटो वॉन बिस्मार्क को जर्मनी के एकीकरण का जनक क्यों कहा जाता है? दो कारण दीजिए। टोटल कितने नंबर का है? चार नंबर का। इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए अथवा, देखिए आपको बता दें कि जब अथवा वाला सवाल रहता है तो यहाँ पे दो प्रश्न देते हैं और उसमें से आपको सिर्फ एक ही प्रश्न हल करना रहता है। ठीक है, अब देखिए आपका अगला प्रश्न क्या तैयार करना है कि कॉर्न लॉ के निरस्त होने के बाद ब्रिटेन की खाद्य समस्या का हल किस प्रकार हुआ, स्पष्ट कीजिए। टोटल चार नंबर। अगला प्रश्न देखिए क्या तैयार करना है आपको कि भारत में जाति प्रथा का राजनीतिक एवं समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, या इसके अलावा देखिए क्या है कि लोकतांत्रिक शासन एक उत्तरदायी शासन होता है, उदाहरणों सहित इसका उत्तर देना है। देखिए चार चार नंबर के ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में और प्री बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, ठीक है। अब देखिए तेईसवां नंबर का सवाल क्या है आपका, प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ है, या इसके अलावा क्या है कि भारतीय कृषि वैश्वीकरण के प्रभाव पर टिप्पणी लिखिए। इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, विकास मापने का यूएनडीपी का मापदंड किन पहलुओं में विश्व बैंक के मापदंड से अलग है, या अथवा में दिया है कि तृतीय क्षेत्र अन्य क्षेत्रों से कैसे भिन्न है, सो उदाहरण आपको उत्तर देना है। टोटल चार चार नंबर का। तो ये था आपका वर्णनात्मक फर्स्ट, जिसमें आपको आंसर जो देना था अस्सी शब्दों में देना था, ठीक है। अब देखिए आपका स्टार्ट होता है वर्णनात्मक सेकंड, ठीक है, और उत्तर जो देना है डेढ़ सौ शब्दों में इसका देना है, और प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का रहेगा, छः छः नंबर का रहता है। पच्चीसवां नंबर का सवाल देखिए कि जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। टोटल देखिए छः नंबर का है। अथवा में भारत में स्वतंत्रता संघर्ष में गांधी जी ने योगदान का मूल्यांकन किया, इसके बारे में लिखिए, तैयार कीजिए प्रश्न को। इसके अलावा देखिए आपका छब्बीस नंबर का सवाल क्या है कि संघवाद की किन्हीं चार विशेषताओं का वर्णन कीजिए, या इसके अलावा आपका एक लोकतंत्र की किन्हीं दो प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो इन प्रश्नों को तैयार करना है आपको। चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को देखते हैं। देखिए अगला सत्ताईसवां नंबर का आपका सवाल क्या है कि भारत में वन्य जीव संरक्षण के उपाय सुझाइए, अथवा में क्या भारत में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। इसके बारे में आपको तैयार करना है इन प्रश्नों को। इसके अलावा देखिए अट्ठाईसवां नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए यहाँ पे मनरेगा 2005 के उद्देश्यों की व्याख्या करना था आपको। इसके अलावा क्या है कि उन तीनों तरीकों की व्याख्या कीजिए जिनके द्वारा उपभोक्ता बाजार में शोषण किया जाता है। टोटल छः नंबर। तो यहाँ पे जितने भी वर्णनात्मक और लघुत्तरी चाहे दीर्घ उत्तरी हुआ, आप सभी को बताएं, उन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल आपके सामने है, देखिए मानचित्र से संबंधित प्रश्न और मानचित्र से संबंधित आपके दस नंबर के प्रश्न आते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे उनतीस का क है, ठीक है। यहाँ पे सभी प्रश्नों का आंसर आपको बताते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं कि सही नाम और सही स्थान यदि मानचित्र पे आप दिखाते हैं तो एक बटा के दो और एक बटा के दो, यानी एक प्रश्न के लिए एक नंबर आपको मिलने वाला है। यहाँ पे पहला नंबर का देखिए क्या है आपका, देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है कि वह स्थान जहां पूर्ण स्वराज, ठीक है, की मांग का प्रस्तावित हुआ था, कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था आपका, देखिए यहाँ पे लाहौर में। कहाँ पे पूर्ण स्वराज का मांग हुआ था? तो लाहौर में। तो देखिए इस तरह लिखेंगे उत्तर पुस्तिका पर तो टोटल एक नंबर, और इसे मानचित्र पे दिखाएंगे तो उसके लिए टोटल मतलब कि इसको दिखा लिखेंगे उत्तर पुस्तिका पर और मानचित्र पे इसको दर्शाएंगे तो टोटल एक नंबर एक प्रश्न के लिए मिलने वाला है। सेकेंड वाला देखिए, वह स्थान जहां किसी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित किया था। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि असहयोग आंदोलन किसके कारण स्थगित किया गया था? तो ये आपका चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था। चौरी चौरा चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था। और चौरी चौरा हत्याकांड कहाँ पे थी? ये गोरखपुर में। कहाँ पे है? गोरखपुर, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था? तो 1920 में। और चौरी चौरा का कांड कब हुआ था? तो 1922 में। तो आपको जो आंसर बताना है बस चौरी चौरा बताना है ना, इसमें साथ में आपको बता दिए कि इस सन को याद रखिएगा, ठीक है। इस सन को आपको मानचित्र पे नहीं दिखाना है, बस आपको चौरी चौरा ही दिखाना है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, तीसरा नंबर का, वह स्थान जहां 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, यानी 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में। और कलकत्ता पड़ता कहाँ पे है? तो पश्चिम बंगाल में पड़ता है, ठीक है। अगला देखिए आपका प्रश्न क्या है, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था। तो सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह कहाँ पे किया था? ये किया था अहमदाबाद में, अहमदाबाद। और ये अहमदाबाद पड़ता कहाँ पे है? तो अहमदाबाद पड़ता है आपका गुजरात में, ठीक है। अब देखिए अगला है कि वह स्थान जहां सर्वप्रथम नमक बनाया गया था। तो सर्वप्रथम नमक कहाँ पे बनाया गया था? तो ये बनाया गया था आपका डांडी में, ठीक है। ये आपका डांडी में बनाया था, गया था। और डांडी है कहाँ पे? तो गुजरात में है। तो सभी प्रश्नों का आंसर बता दिया, आप मानचित्र पे इसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। ये था आपका पाँच नंबर का। अब अगला देखिए जो मानचित्र से संबंधित सवाल है उनतीस का ख, ये भी आपका कितने पांच प्रश्न रहेंगे, पाँच नंबर का रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि पहला प्रश्न आपका है कि भारत की किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम ट्रिपल एस चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो भारत में, भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम, ये क्या है आपका? तारापुर, तारापुर। और तारापुर है कहाँ पे? तो ये महाराष्ट्र में पड़ता है। कहाँ पे? सीधे आपको बता दें महाराष्ट्र, ठीक है। तो महाराष्ट्र में क्या है आपका? तारापुर है। इसके अलावा देखिए इस राज्य का एक गन्ना उत्पादक क्षेत्र का नाम, यानी गन्ना उत्पादक कहाँ पे होता है? तो ये होता है आपका उत्तर प्रदेश में। सबसे अधिक कहाँ पे होता है? उत्तर प्रदेश में गन्ना का उत्पादन होता है। अगला देखिए एक सलाल बांध चिन्ह द्वारा राज्य के नाम सहित आपको दिखाना है ना। तो सलाल बांध है कहाँ पे? तो सलाल बांध आपका जम्मू कश्मीर में पड़ता है, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। सलाल बांध को दिखाना है जम्मू कश्मीर में, और राज्य का नाम लिखना है तो राज्य का नाम जम्मू कश्मीर हुआ और सलाल बांध वहाँ पर दिखा दीजिएगा आप। अगला देखिए आपका जो प्रश्न है कि दक्षिण भारत की एक नदी चिन्ह द्वारा दिखाना है। दक्षिण भारत की किसी एक नदी का नाम, ये देखिए आपका दक्षिण भारत की एक नदी वो है कावेरी नदी। और कावेरी नदी कहाँ से, किस राज्य से होकर गुजरती है, तो ये गुजरता है आपका तमिलनाडु। राज्य का नाम भी लिख देते हैं तमिलनाडु, ठीक है। आपको जो आंसर सिर्फ लिखना है ये लिखना है, आपको साथ में राज्य इसलिए बता रहे हैं कि आप जानते रहें कि कहाँ पे है, तभी तो मानचित्र पर आप आसानी से भर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपका अगला है कि राजस्थान का राजधानी नगर आपको दिखाना है कि राजस्थान की राजधानी कहाँ पे है। तो राजस्थान की जो राजधानी है कहाँ पे है, तो जयपुर में है, ठीक है। कहाँ पे, जयपुर। तो राजस्थान की राजधानी क्या है, जयपुर, ठीक है। तो देखिए आपकी जितने भी मानचित्र से संबंधित हुआ सवाल और दीर्घ उत्तरी, लघु उत्तरी और बहुविकल्पी किस प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं, सभी प्रश्न आपको बताएं। इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, चाहे प्री board का एग्ज़ाम देने जा रहे हों, चाहे आप जो board का एग्ज़ाम होने वाला है उसका पेपर देने जा रहे हो, तो सभी में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है। इस प्रश्न को, इस पेपर को ज़रूर एक दो बार देख के तैयार करके ही board का एग्ज़ाम देने जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार के प्रत्येक सब्जेक्ट का पेपर आप सभी को बता रहे हैं जो वायरल है, इन पेपरों को ज़रूर आप सॉल्यूशन देख के board का एग्ज़ाम देने जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।